Hello traders and welcome to the studio members. ICICI bank को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। रिजल्ट बेस्ड Trading System है, बहुत प्यारा सा और बहुत सिंपल सा सिस्टम है। इसके ऊपर एक प्योर हम लोग डिस्कशन करेंगे आज के सेशन में। जब रिजल्ट अनाउंस होता है उस दिन तो ट्रेड नहीं करते, बहुत रेयर, बहुत कम ऐसा होता है कि जिस दिन रिजल्ट अनाउंस हो उस दिन हम ट्रेड कर रहे हैं, वरना ज़्यादातर ट्रेड्स होते हैं रिजल्ट अनाउंसमेंट के दूसरे दिन। कुछ एलिमेंट्स हैं जो कि ऐड करने पड़ते हैं, वॉल्यूम्स की कुछ प्रॉपर रीडिंग होती है, रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट्स के ऊपर हम लोग जा कर के अपनी ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन लेते हैं। प्राइस अगर उस जोन तक है या फिर जब रिजल्ट अनाउंस हो रहा है उसके पहले कि क्या वो स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में है या फिर स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड में है। अगर स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में है और रिजल्ट अनाउंस हो रहा है तो जाहिर सी बात है अगर इसने अप ट्रेंड में दिखा दिया आपको या कोई ब्रेकआउट अप साइड की तरफ दिखा दिया तो मूव अच्छे मिल जाएंगे। सो उसकी रीडिंग को हम लोग कैसे कंटिन्यू करते हैं और कैसे एक अच्छा ट्रेड हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं, प्रॉपर आज का डिस्कशन है। वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कुछ अगर क्वेश्चन है या आज की वीडियोस को लेकर के आप उसको कमेंट कर सकते हो। कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो आगे चल करके हम डिस्कस करेंगे, उसको बहुत इत्मीनान के साथ और बहुत ध्यान से सुनिएगा। मॉर्निंग में एक हमने मिस्टेक की है, मिस्टेक इन द सेंस कि रूल ब्रेक किया है। जब कोई स्टॉक बड़ा मूव कर देता है तो उसको हम ट्रेड नहीं करते, क्योंकि अपॉर्चुनिटी थी तो हमने इसको ट्रेड किया, बट रिस्क कम कर दिया, रिस्क टू थाउजेंड कर दिया। तो इसकी वजह से क्वान्टिटीज़ कम हो गई, तो फोर थर्टी नाइन क्वान्टिटी के साथ में ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ। ग्यारह सौ उनतीस रुपये पचहत्तर पैसे पर हमें अपना ऑर्डर लगाना था, जबकि मिला ग्यारह तीस दस पे। सो फोर थर्टी नाइन क्वान्टिटी के साथ में अपना ऑर्डर चल रहा है। इस वक्त का जो प्रॉफिट है फाइव थाउजेंड करोड़ का है एंड अभी ये प्रॉफिट इंक्रीज़ होगा। मार्केट क्लोज होते होते अभी से हमें जो देख करके मूड लग रहा है मार्केट का, करीब साढ़े ग्यारह, बारह हज़ार, तेरह हज़ार तक का ये प्रॉफिट अपना जाना चाहिए। बाकी देखते हैं मार्केट में आज अपने लिए क्या रखा हुआ है। एक्सपेक्टेशंस तो हैं कि बड़ी होंगी, बाकी हो सकता है कि प्राइस ज़्यादा सीधे नीचे की तरफ ही गिर जाए, लेकिन निफ्टी का सपोर्ट है तो ऐसा नहीं है कि एकदम से नीचे आ जाए, क्योंकि निफ्टी अपसाइड की तरफ मूव दिखा रही है और सेक्टर भी जो अपना फाइनेंशियल सर्विसेज का सेक्टर है ये भी अपसाइड की तरफ, तो मूव एक्सपेक्टेड है कि अच्छे मूव हमें मिल जाएंगे। सो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज के ट्रेड के एनालिसिस के लिए सबसे पहले, क्योंकि जो मेन जो इम्पोर्टेंट रीडिंग्स हैं ये डेली टाइम फ्रेम की हैं। अभी डेली टाइम फ्रेम पर ऐसा क्या है, जैसे कौन से प्रोस्पेक्टिव हैं जिसके ऊपर ज़्यादा फोकस करने, करना चाहिए, या फिर ऐसा इम्पोर्टेंट क्या हुआ था कि जो हम आईसीआईसीआई बैंक को ट्रेड कर रहे हैं। आप देखोगे जनरली कुछ चीज़ें हैं कि जो आप लोगों के साथ ऑलरेडी हमने शेयर की हुई हैं, जो बड़ी वीडियोस आप देखते हो उसमें ऑलरेडी वो सारी बातें हैं। अभी यहाँ पर क्या है, आप एक प्राइस एक्शन हमेशा याद रखना, एक area which is called point of action, आप इसे पॉइंट ऑफ एक्शन बोल सकते हो, चाहे ये सपोर्ट हो या फिर एक रेजिस्टेंस पॉइंट हो। प्राइस के अंदर जो रीडिंग करने की जगह होती है, जो पॉइंट ऑफ एक्शन होता है, क्योंकि यहाँ पर भी प्राइस मूव कर रहा होगा, यहाँ पर भी ट्रेड कर रहा होगा, यहाँ पर भी ट्रेड कर रहा होगा, यहाँ पर भी ट्रेड कर रहा होगा, वो जिस भी जगह पर ट्रेड करें हम हर जगह तो ट्रेड कर नहीं देंगे। कम से कम प्रोफेशनलिज्म ये बोलता है कि आपके पास एक सर्टेन पॉइंट हो, सर्टेन प्राइस हो कि जिस प्राइस पर आप रीड करना चाहते हो या जिस प्राइस पर आप एंट्रीज लेना चाहते हो। अब ये पॉइंट्स निकाल लेने के बाद में ज़रूरी हो जाता है कि हम जो भी हरकत करें वो इन लेवल्स के पास से ही करें, क्योंकि हमने इतनी मेहनत ही इसलिए की है। अब जब प्राइस इस एरिया पर आ रहा है या यहाँ पर ट्रेवल कर रहा है, हमें कुछ स्पेसिफिक सिग्निफिकेंट पॉइंट्स देखने होंगे, हमें कुछ significant price actions find out करने होंगे जिसके की आधार पर हम आगे की रीडिंग्स कर पाएँ। अब जब भी आप एरिया निकालो, ये एरिया निकालने के बाद में इसे आप कंफर्म ऐसे करो कि प्राइस उस एक जगह पर आकर के स्टक हो, रुकना चाहिए बार बार ऐसे। अगर ये हो रहा है और आप इस तरह के पॉइंट ऑफ एक्शंस निकाल ले रहे हो या इस तरह के प्राइस एक्शंस फाइंड कर पा रहे हो, बहुत सारे काम आपका ऐसे ही हो जाता है। हालांकि कहने को ये बहुत आसान है, करने जाओगे तो कुछ डिफ़िकल्टीज आती हैं जो कि बस शुरुआती स्टेप में होती हैं। आप लगातार एक ही सिस्टम के ऊपर प्रैक्टिस करते रहोगे, ये जितने भी हर्डल्स हैं थोड़े थोड़े करके ईजी होते जाएंगे, फिर प्राइस एक्शंस फाइंड करना भी आपके लिए आसान होगा। लेकिन अब कहिए कि शुरुआत में ही बहुत आसान हो तो नहीं। अब हमने ये वाले अपने एरियाज़ निकाल लिए, ठीक है। अब इस एरिया के पास में देखो क्या हुआ है, प्राइस के अप एंड डाउन जाने के मूवमेंट्स किस तरह के हो सकते हैं। अब जैसे कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ ट्रेड कर रहा है, जब जब प्राइस यहाँ पर जा रहा है इसके अंदर या तो कोई विक निकल रही है, प्राइस अगेन रेंज के अंदर जा रहा है, फिर से वापस से प्राइस यहाँ पर है, अगेन ये अप साइड की तरफ जाए। अब क्या हो कि प्राइस तो पहले ही हमारा रेजिस्टेंस पर है, यहाँ पर मान लीजिए कि कोई रिजल्ट अनाउंस हो गया। अभी रिजल्ट अनाउंसमेंट के बाद क्या होना चाहिए, हालांकि पॉजिटिव रिजल्ट आया तो इसका ये मतलब नहीं होता कि प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जाएगा, या नेगेटिव रिजल्ट आया तो इसका ये भी मतलब नहीं होता कि प्राइस हमारा नीचे गिर जाएगा। रिजल्ट आया मतलब कि कुछ ना कुछ हरकत हो सकती है। अगर हरकत हो सकती है तो क्या हमारा वो स्टॉक हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस पर है जहां से कि हम उसे ट्रेड करना चाहते थे, क्या ये वहीं पर हमें मिल रहा है? अगर ये दोनों कंडीशंस मैच कर रही हैं तो फिर हम ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन के बाद में एक स्टॉप लॉस लगा करके उसके अंदर काम कर देंगे। ये सारी चीज़ें मॉर्निंग में कंफर्म हो जाती हैं कि जब स्टॉक खुला तो क्या वो स्ट्रॉन्ग उसने ओपनिंग दिखाई या फिर वीक ओपनिंग दिखाई है। प्राइस के अंदर रेजिस्टेंस है, प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है, वो मूव भी दिखाना चाह रहा है, बट हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस पर नहीं तो फिर हम उसको ट्रेड नहीं करेंगे। लेकिन प्राइस हमारे बिल्कुल रेजिस्टेंस पॉइंट पर है, यहाँ पर इसके रिजल्ट्स भी अनाउंस हुए जो कि पॉजिटिव रिजल्ट्स हैं, तो अगर ये अप साइड की तरफ के ब्रेकआउट्स दिखा दे तो ये पॉजिटिव मूव हम लोग मानेंगे। बट यही सेम काम अगर हमारे सपोर्ट पर होती मार्केट एंड यहाँ पर कोई रिजल्ट आता है जो कि पॉजिटिव है, बट पॉजिटिव रिजल्ट आने के बाद भी अगर ये हमें डाउन साइड की तरफ के मूव दिखाता तो फिर हमें शॉर्ट भी कर देते हैं। लेकिन ऐसा तो कोई सिनेरियो बना नहीं। हाँ, इस तरह के सिनेरियोज भी बनते हैं। आज का स्पेसिफिक आज का सिनेरियो देखोगे आप तो आईसीआईसीआई बैंक के अंदर रिजल्ट आया, प्राइस अपने रेजिस्टेंस पर है। रेजिस्टेंस पर होने के बाद में इसने क्या किया ना, अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया अपसाइड की तरफ। कल क्लास के खत्म हो जाने के बाद में आईसीआईसीआई बैंक को हमने देखा एंड बहुत अच्छी जगह पर ही हमें दिखाई पड़ा, रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे आए हुए थे। तो I hope कि छोटी सी चीज़ आपको समझ में आई होगी।
अब देखो इसके चार्ट्स के ऊपर हम लोग चलते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये सारी अपनी मार्किंग्स हैं, यहाँ पर हम लोग टेंथ अप्रैल की कैंडल मार्क करेंगे, ये वाली। बफर के लिए आप इस वाली रेंज को भी ले सकते हो, ठीक है। ये एक जोन बन गया अपना, ये ऊपर की एक दो तीन, ये रेड वाली लाइन के ऊपर जो भी लाइन है उनको आप इग्नोर करो। अभी अभी के लिए देखो कि प्राइस आपका एक रेजिस्टेंस पर है और अप साइड से देखोगे तो ये एक सपोर्ट पर है। देखो ये सपोर्ट और यहाँ से ये रेजिस्टेंस पर। जब भी प्राइस इस जगह पर आ रहा है ना, नीचे की तरफ भाग रहा है। अच्छा, कल क्या हुआ कि प्राइस की क्लोजिंग अप साइड की तरफ हुई यहाँ पर, और इसके अंदर देखो रिजल्ट्स अनाउंस हुए, पॉजिटिव रिजल्ट्स थे। 25 को प्राइस अपने इसी रेजिस्टेंस के ऊपर की तरफ इसने ट्राई तो किया निकलने का, बट ये नहीं निकल पाया। कल क्या हुआ, एक छोटा सा मूव आया, मतलब कि एक मदर कैंडल बन गई। हालांकि ये अपनी आइडियल मदर कैंडल नहीं जिसके अकॉर्डिंग हम लोग ट्रेड करते हैं, क्योंकि कल इसके अंदर रिजल्ट्स आए थे, यानी कि एक सिग्निफिकेंट पॉइंट हो गया, एक सिग्निफिकेंट डे हो गया ट्रेड करने का। अब कल तो हमें ट्रेड नहीं करना है, कल क्योंकि रिजल्ट्स आए तो मार्केट वोलेटाइल रहेगी, up and down up and down लगा रहेगा था। तो जिस दिन ट्रेड होता है, जिस दिन रिजल्ट्स आते हैं, उस दिन बहुत कम होता है कि हम लोग ट्रेड करते हैं। हम कोशिश करते हैं उसके बाद ट्रेड्स करने की, यानी कि जिस दिन रिजल्ट आया है उस रिजल्ट वाले डे का हमारे प्रीवियस सेशंस पर क्या असर पड़ा है इसके एनालिसिस के बाद में। ओके, तीसरा पॉइंट, अब यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं प्राइस हमारा रेजिस्टेंस पर है, कल इसके अंदर मदर कैंडल फॉर्म हुई एंड एक रिजल्ट आया, ये सारे पॉजिटिव साइन होते हैं। अब हम इसको नेकेडली बाई नहीं कर लेंगे कि मार्केट खुले और हमने बाई कर लिया। अब हम कुछ कन्फर्मेशंस लेंगे एंड ये कन्फर्मेशंस हमें लेने हैं लोअर टाइम फ्रेम के ऊपर, बट लोअर टाइम फ्रेम पर जाने से पहले डेली टाइम फ्रेम पर हम कुछ रीडिंग्स करेंगे। हालांकि जो अपना मेन टारगेट है वो double one four nine point one five, जब तक यहाँ नहीं आएगा चांसेस हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि प्राइस टच कर जाएगा, जो अपना टारगेट है वहाँ तक जाएगा। जो एक्सपेक्टेशंस हैं आईसीआईसीआई बैंक अच्छा मूव दिखा सकता है। अब देखिए नॉर्मल रीडिंग्स के अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं ना, सारी मार्किंग्स को रिमूव कर देते हैं। अब जैसे जैसे हम मार्किंग करें उस तरह से सिर्फ आप रीड करते चलिएगा। जैसे यहाँ पर अपने लिए एक स्पेसिफिक पॉइंट हम मार्क करें, लो से लेकर के ये हाई हमने मार्क कर लिया। एक चीज़ याद रखना हमेशा, ये टेक्निकल्स में बहुत आपको हेल्प करेगा। जो भी कैंडल आपका लो क्रिएट कर रही है एंड जो भी कैंडल आपका हाई क्रिएट कर रही है, इन दोनों ही कैंडल्स के हाइज और लोज बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। चाहे तो इसका हाई या फिर लो पॉइंट, या जो कैंडल हमारा स्विंग लो लगा रही है इसका हाई एंड लो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हाइज एंड लोज दोनों। डिपेंड करता है स्टॉक टू स्टॉक कब हाइज को मार्क करेंगे कब लोज को मार्क करेंगे। फिलहाल ये सारी चीज़ें धीरे धीरे आप प्रैक्टिस करो, बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। अब आगे हम लोग वापस से इसी पर इस कैंडल ने लगाई थी मेरे स्विंग लो, यहाँ पर लगा स्विंग हाई। हम इन लोज एंड हाइज को मार्क इसलिए करें क्योंकि जैसे आप इन्हें मार्क करोगे ना, आपको ये समझ में आ जाता है कि प्राइस का बहुत अच्छा एक जोन है, ये ये सपोर्ट एरिया है और यहीं पर हमारे स्विंग्स लग रहे हैं। तो सबसे बड़ा तो रीज़न यही है मार्क करने का। एंड अपने लोज को मार्क किया, हाई को मार्क कर लो आप, देखो हमने हाई मार्क कर लिया, तो प्राइस का उसी जगह पर रेजिस्टेंस का होना एंड सेम पॉइंट पर अपने सपोर्ट्स का होना। अब हमने लोज एंड हाइज दोनों मार्क कर लिए, सो यहाँ पर हम हाई मार्क कर लेते हैं एंड ये हम लो मार्क कर लेते हैं। अब देखो यहाँ से रीडिंग्स करो क्या कर रही है मार्केट। अगर हम इस ब्लैक वाली कैंडल का सिर्फ लो मार्क कर लें तो प्राइस इस लेवल के नीचे इसने सिर्फ एक क्लोजिंग दी, क्लोज करने के बाद में प्राइस अचानक से ऊपर की तरफ आ गया। नेक्स्ट डे इसने अप साइड की तरफ क्लोजिंग कर दी, हालांकि वॉल्यूम्स नहीं थी। Next day red candle form होनी थी, रेड कैंडल फॉर्म हुई, बट इस रेड कैंडल में भी आप देखोगे एक छोटी सी जो चीज़ हुई है, प्रीवियस कैंडल के कंपैरिजन में जो हाइस लगे हैं ये अपसाइड की तरफ है, जो लोज लगे हैं वो भी अपसाइड की तरफ है, मतलब कि एक पॉजिटिव साइन होता है। इसके बाद में देखो एक बन गई मदर कैंडल, मदर कैंडल बनी, इसका हो गया ब्रेकआउट, अपसाइड की तरफ मार्केट चली गई। अगेन देखो कल के सेशन में फिर से एक मदर कैंडल बनी एंड आज इसका ब्रेकआउट हुआ, विच इज़ क्लियर है। अब यहाँ पर देखो जैसे ही प्राइस इस वाली कैंडल के लो के नीचे लगा था, जैसे इस कैंडल के लो के नीचे आया था, इसके अंदर एक अप ट्रेंड शुरू हुआ था। अच्छा, ये अभी जो हमने रीडिंग की है सिर्फ फोर्थ अप्रैल के लो से की। अब आप इसका हाई मार्क कर लो, देखो इस हाई पर क्या हो, यहाँ पर अप साइड की तरफ क्लोजिंग कर देने के बाद में प्राइस ने हमारी इस रेंज को छोड़ा, ऊपर की तरफ निकली एंड जैसे ही अप साइड की तरफ क्लोजिंग हुई है, सपोर्ट लेने के बाद में अगेन प्राइस अप साइड की तरफ। हमने हाई लोज क्यों मार्क किए? क्योंकि मेरे स्विंग पॉइंट्स थे, स्विंग के अकॉर्डिंग एक सिग्निफिकेंट कैंडल बनती है। अब आप यहाँ पर लो मार्क कर लो, जिस कैंडल ने स्विंग हाई लगा था, इस लो पर देखो कि प्राइस ने जैसे ही इस रेंज के अंदर एंट्री ली है, यहाँ पर देखिए जैसे इसने एंट्री ली है, यहाँ से ही प्राइस पूरी तरह से बुलिश मूव दिखा रहा है। मतलब कि प्राइस यहाँ से देखो नीचे की तरफ गिरा, एक स्विंग हाई से प्राइस हमारा सीधे डाउन साइड की तरफ आया, बट स्विंग लो के नीचे सस्टेन ही नहीं कर पाया, एक कैंडल क्लोज, अगले दिन वापस से प्राइस ऊपर। तो मतलब कि प्राइस अपनी एक रेंज को डाउन साइड की तरफ फिर ब्रेकआउट के साथ में ब्रेक करता है और अगेन प्राइस हमारी रेंज के अंदर आ जाता है और वापस से स्विंग हाई के अंदर एंटर कर जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हो ना वॉल्यूम के साथ कंफर्मेशंस, यहाँ पर वॉल्यूम्स कम है, लेकिन जैसे प्राइस हमारी इस वाली कैंडल की रेंज के अंदर गया, यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। And definitely I am sure कि आज भी आपको वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट देखने को मिलेंगे। हमने क्या किया, हमने एक रेजिस्टेंस एरिया मार्क किया, हमने swing highs and swing lows mark की, हमने अपनी सिग्निफिकेंट कैंडल्स मार्क की एंड सारी रीडिंग्स के अकॉर्डिंग सिर्फ एक चीज़ समझने की और पहचानने की कोशिश की कि क्या हमारा प्राइस आज स्ट्रॉन्ग है।
अब इतनी सारी चीज़ें देखने के बावजूद एक चीज़ आप और देख लो कि कल इसके अंदर रिजल्ट्स आए हैं, प्राइस अप साइड की तरफ तो जा ही रहा है एंड आज मौका अच्छा है, अगर प्राइस अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करके एंट्री के कंफर्मेशन देगा देन वी विल प्रोसीड, हम इसको ट्रेड कर देंगे। अब आ जाओ लोअर टाइम फ्रेम पर, यहाँ पर देखो ये स्विंग हमने मार्क कर लिया था। अब इसी स्विंग के पास में देखो हमें क्या चाहिए, जैसे कि ये मदर कैंडल बनी अपनी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल की, आप इसके हाई को मार्क कर लो। बहुत ज़्यादा चांस है कि प्राइस अगर इस हाई को ब्रेक कर दे ऊपर की तरफ तो हम लोग काम कर सकते हैं फिर, वरना अगर इसके ऊपर ये नहीं निकल पाया, इस वाली कैंडल के ऊपर नहीं निकला तो इसको रेजिस्टेंस मिल सकता है। तो बहुत ज़्यादा वॉल्यूम्स की ज़रूरत पड़ती है इस तरह के एरियाज़ को ब्रेक करने में। आप देखना कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल की कैंडल के इस वाली हाई को ब्रेक करने के लिए यहाँ पर बहुत सी वॉल्यूम्स आई होंगे। अब हम लोग आ जाएंगे लोअर टाइम फ्रेम फाइव मिनट पर। फाइव मिनट पर देखिए ये अपनी एंट्री थी एंड डाउन साइड पर अपनी स्टॉप लॉस। अब हमें ये देखना था कि जिस तरह की अपनी एनालिसिस है एंड जिस तरह की रीडिंग्स है, क्या मार्केट उसे प्रूफ करती है या फिर हम गलत साबित होते हैं, मार्केट साइड में हो जाती है। हालांकि निफ्टी इसको प्रॉपर सपोर्ट कर रही है, जैसे यहाँ पर देखिए निफ्टी का चार्ट है स्विंग्स के पास में, कल की आप 325 की कैंडल मार्क करो, इस 325 की कैंडल की हाई से ही प्राइस सपोर्ट लेकर के यहाँ पर देखो एक ये और एक ये है ना, यहाँ पर प्राइस आकर के रुका, प्राइस नीचे, वॉल्यूम्स लगातार नीचे, यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स इंक्रीज होना शुरू हो गए। अब लगातार देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, लगातार ब्रेकआउट्स हो रहे हैं एंड प्राइस अप साइड की तरफ है ना। तो एक मूव इसने लो पर कल की 325 की कैंडल की रेंज के अंदर से ही इसने हाइज जंप लेने शुरू किए। तो जितने भी बैंकिंग सेक्टर के जितने भी स्टॉक्स हैं अच्छा मूव दिखा रहे हैं, कोटक के अंदर भी बढ़िया मूव है एंड कोटक के अंदर भी ऐसा कुछ परेशान होने वाली बात नहीं है। यहाँ पर देखो पूरा टारगेट मिल गया हम लोगों को 1149 के आसपास का टारगेट। हम इसे होल्ड करेंगे अभी और होल्ड करेंगे, कोई बेरिश मूव में दिखाई नहीं पड़ रहा है। जब से प्राइस यहाँ पर आया है ना, ये सीधे ऊपर की तरफ ही चलता चला जाता है। जैसे प्राइस डाउन साइड की तरफ गिरेगा हम इसको बाहर की तरफ निकालेंगे, अदरवाइज हम इसे लास्ट तक होल्ड करेंगे। एक जनरल ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग अभी कोई वीकनेस तो हमें दिखाई पड़ नहीं रही है। प्रॉफिट भी चलिए इंक्रीज हो रहे हैं, सिक्स थाउजेंड का था इस शुरुआत में तो एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अराउंड का चल रहा है, अभी ये इंक्रीज होगा, देखते हैं सवा तीन पर ये हमें क्या सरप्राइज देगा, होल्ड करेंगे इसको। आई होप कि पूरी एनालिसिस आपको समझ में आई होगी। जो भी बातें हम बताते हैं, जितने भी हम लॉन्ग वीडियोस अपलोड करते हैं, शॉर्ट वीडियो भी जो अपलोड करते हैं, आप देखोगे कि हर वीडियो में कुछ ना कुछ बातें ऐसी होती हैं कि जो आपके ट्रेड को और इम्प्रूव कर सकती हैं, उसे और बेहतर बना सकती हैं। प्रयास ये करो कि फ्यूचर एंड ऑप्शन से थोड़ा सा बचो। हर वीडियो में हम ये बात बोलते हैं, हम अभी भी यही बोलेंगे एंड हो सकता है आप आगे भी हमसे ये सुनो। जो चीज़ खतरनाक है, जो चीज़ ख़राब है, जो कि हेल्दी नहीं है, अवॉइड करो उसको। ऑप्शंस अगर करने के लायक नहीं हो तो ऑप्शंस मत करो, बिल्कुल मत करो, कुछ नहीं बचेगा, सब बर्बाद हो जाता है। बहुत सारी स्टोरीज हमने सुन रखी है, कहते हैं कि इतना इतना मार्जिन लेकर के आप काम करते हो, एक एक ट्रेड करो उसमें नौ नौ लाख रुपए का मार्जिन लग रहा है, या नौ लाख का आपकी कैपिटल यूज़ हो रही है, या आठ लाख की कैपिटल आपकी यूज़ हो रही है। तो आठ लाख की कैपिटल मतलब उतना बड़ा रिस्क, मतलब एक होता है जाहिलियत वाले क्वेश्चंस और जाहिलियत वाले लॉजिक्स दिए जाते हैं, हमें लॉजिक्स दिए जाते हैं। अब इसका ये मतलब थोड़ी ना कि हम 10 लाख के कैपिटल के साथ में काम या 10 लाख के मार्जिन के साथ में काम कर रहे हैं तो हमारा रिस्क भी उतना ही बड़ा हो जाएगा। रिस्क कहाँ से उतना बड़ा हो जाएगा? हमारा 2 लाख की कैपिटल है, हम मुश्किल से कितना 2000 या 3000 रुपये का हम रिस्क लेते हैं। भले ही 10 लाख रुपए का अमाउंट एक ट्रेड में मेरा यूज़ हो रहा है, लेकिन रिस्क तो मेरा 3000 रुपये का ही है। लेकिन 3000 रुपये के रिस्क के साथ आप देखो कि 10,000, 11,000, 12,000 रुपये का अपना प्रॉफिट मिनिमम रहता है, एक ट्रेड के इतना अंदर इतना रहेगा। अब 2 लाख रुपए रख करके हम 2000 या 3000 रुपये का अपना रिस्क लेते हैं। कौन कहता है आपसे आप इतना पैसा रखो, अकाउंट में कम पैसा रखो। आप एक चीज़ लिख लो, याद रखो इसे हमेशा, ट्रेडिंग से पैसों का कोई लेना देना नहीं है, 0.01 भी लेना देना नहीं है ट्रेडिंग से पैसे का। ट्रेडिंग का सीधा सीधा संबंध है आपकी कैपेबिलिटी के ऊपर, इसे कैपिटल के साथ बिल्कुल मत जोड़ो। दस हज़ार रुपये रखो अकाउंट में, सिर्फ दस हज़ार रुपये, और देखो कि क्या एक महीने तक वो दस हज़ार रुपये सेव कर पा रहे हो या नहीं। अगर दस हज़ार सेफ नहीं हो पा रहे हैं तो 2 लाख 1 लाख छोड़ दो, आपसे 50,000 ही सेफ नहीं होंगे। अगर ट्रेडिंग का लेना देना पैसों से होता तो लोग अपने अकाउंट में अपनी प्रॉपर्टी बेच बेच के अकाउंट में रख देते पैसा और ट्रेड करते, बहुत पैसा बनाते। ट्रेडिंग का पैसे से कोई मतलब ही नहीं है। हम नहीं कह रहे आपसे आप अकाउंट में 1.5 लाख 1 लाख 50,000 रुपये रखो, नहीं रखने हैं। 10,000 रुपये रखो, जितना रिस्क बताएंगे ना 10,000 रुपये से उतना रिस्क लेकर के काम करना। कुछ नहीं करके अगर अपनी कैपिटल भी सेव कर ले गए तो याद रखना ये बात, आप बहुत पैसा बना डालोगे। लेकिन अगर 10,000 भी सेफ नहीं कर पा रहे हो तो आप सेफ फिर 20,000 भी नहीं कर पाओगे, 50,000 भी सेफ नहीं कर पाओगे, आप 2 लाख तो छोड़ दो, बहुत दूर की बात है। ऑप्शंस में क्या होता है, 10,000 रुपये अकाउंट में रखे हुए हैं, चलो ठीक है, अब 10,000 रुपये से बहुत पैसा बन जाएगा, ऐसा लगता है कि बहुत पैसा बन जाएगा। 10,000 रुपये एक हफ्ते नहीं चलते, हफ्ते भर में 10 दिन में सारा पैसा सफा हो जाता है। फिर आओगे, फिर अब डालोगे पैसा उसके अंदर, चलो 3,000 रुपये डाल देते हैं। अब 3,000 रुपये से हम इक्विटी ट्रेड करने जाएंगे तो कुछ क्वांटिटीज मिलेंगी नहीं, इससे अच्छा चलो हम स्टॉक ऑप्शन ट्रेड कर देते हैं। फिर गए 4 दिन में सारा पैसा फिर ख़त्म। अब देख रहे हो इसी तरह से 2 महीने 3 महीने 4 महीने में आपने 40-50 हज़ार रुपये का नुकसान कर दिया। ना तो प्राइस एक्शंस की तमीज़ है, ना आपको वॉल्यूम्स पढ़ने आते हैं, ना आपको किसी तरह की एनालिसिस करनी आती है। बस बोल दिया किसी ने कि 3-4 हज़ार रुपये रखो अकाउंट में, ट्रेड कर दो, फलाना इंडिकेटर लगा लो, बहुत अच्छे से काम हो जाएगा, करते रहो आप। आपसे आपकी कैपिटल नहीं संभाली जा रही है, आप कहाँ से प्रॉफिट करोगे? अकाउंट में 10,000 रुपये से ऊपर रखना ही नहीं है। स्टॉक्स को ट्रेड करो, ज़्यादा रिस्क मत लो, 50 रुपये, 100 रुपये, 150, 200 रुपये का रिस्क लो, बहुत है उतना। आप 100 रुपये का भी अगर रिस्क लोगे, दिन में 2 ट्रेड भी मारोगे तो 400, 300 रुपये मान के चलो 500 रुपये आपका दिन का बन जाएगा, आराम से बनेगा। मार्जिन फिर भी बच जाता है, 10,000 रुपये का पूरा मार्जिन भी यूज़ नहीं होता। लेकिन फर्स्ट जो अपना टारगेट रखना है, प्रियोरिटी रखनी है, हमें अपना स्टॉप लॉस सेफ रखना है, हमें अपनी कैपिटल सेफ रखनी है, बस। अगर इतना काम कर लेगा ना तो 10,000 रुपये ही समय लगता है, एकदम से नहीं हो जाता। लेकिन 10,000 रुपये ही ग्रो हो करके, ग्रो धीरे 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 हो करके वो 1 लाख 1.5 लाख तक पहुंच जाएगा। तो ट्रेडिंग का ये बिल्कुल मतलब नहीं कि तुम्हारे अकाउंट में 1.5 लाख होना चाहिए, कैपेबिलिटी होनी चाहिए। अगर कैपेबिलिटी है दस हज़ार ही बढ़ करके डेढ़ लाख दो लाख तक पहुँच जाएगा। समय लगेगा लेकिन पहुँच जाएगा। ओके, तो अभी आईसीआईसीआई बैंक को हम लास्ट तक होल्ड करेंगे, देखते हैं तीन सवा तीन तक ये हमें क्या प्रॉफिट दिखाता है। अभी तो देखो कुछ कोई बड़ा मूव इसके अंदर नहीं है। अगर इस वाली कैंडल ने अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दिखा दे तो और अच्छा मूव मिलेगा। यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं, नहीं हुए हैं, अभी रेंज के अंदर है, वेट करेंगे। Thanks and I hope we will meet again.